नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं मद्रास highcourt Judgement के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे टैक्स पेयर ने ई einvoice जनरेट नहीं किया था, जिसकी वजह से इसकी गाड़ी पकड़ी गई और penalty लगाई गई। एक्चुअली इन्होंने अपनी जो टर्नओवर है G S T R one file करते वक्त गलत कर दिया, बाद में नाइन में सही कर दिया, तो उसके ऊपर जजमेंट है। चलिए डिटेल में समझेंगे कि कैसे ई einvoice नहीं जनरेट करने पे penalty लगती है। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ समझने को मिलेगा। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पर पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का content आपको मिलता रहे। सो, दोस्तों, ये जो है मद्रास highcourt का जजमेंट है, जहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ टैक्स पेयर के बारे में। टैक्स पेयर जो है यहाँ पे कॉटन ब्लैस्ट ट्रांसपोर्ट कर रहा था बारह मई तेईस को, और इसने ई einvoice जनरेट नहीं किया था एज पर रूल 48 सब रूल 4 के अकॉर्डिंग। बाद में इसकी गाड़ी पकड़ी गई और ई einvoice जनरेट न करने की वजह से इसकी गाड़ी को जब्त कर लिया गया और इसके ऊपर penalty लगाई गई। जबकि इसकी टर्नओवर पाँच करोड़ से कम थी, तो इन्होंने रिट पिटिशन फाइल किया और इन्होंने बताया कि अठारह उन्नीस का जो फाइनेंशियल ईयर था उसके अंदर जो G S T R R one गई है उसमें टर्नओवर गलत रिपोर्ट कर दी गई थी। बाद में जो एनुअल रिटर्न गई G S T R nine उसके अंदर उसको रेक्टिफाई कर दिया गया था। चूँकि इसकी टर्नओवर, इनकी जो टर्नओवर है वो पाँच करोड़ से कम है, तो पाँच करोड़ से कम है तो उस केस में इनको ई einvoice बनाना मैंडेटरी नहीं होता, क्योंकि रिटर्न में गलत रिपोर्ट थी, नाइन में सही कर दिया। और इनके ऊपर जो पेनल्टियाँ लगी हैं वो सारी पेनल्टियाँ इन्होंने भरी है। तो इनके केस को देखा गया और ये पाया गया कि इनकी टर्नओवर पाँच करोड़ से कम है, तो उस केस में आरोप लगाया गया है, उसको खारिज किया जा रहा है और पिटिशनर को अलाउ किया जा रहा है कि जो उसने penalty पे करी है वो penalty इसको वापस दे दिया जाए, उसका Refund कर दिया जाए। तो यहाँ पे जजमेंट आया टैक्स पेयर के फेवर में और penalty जो दी गई है उसको माफ़ कर दिया, penalty जो लगाई गई है उसको माफ़ कर दिया, penalty जो इन्होंने पे कर दिया है उसको इसका Refund मिल जाएगा। इस जजमेंट के बेसिस पे ये Refund फाइल कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे हमें क्या सीखने को मिलता है कि अगर आपकी turnover G S T R one में गलत रिपोर्ट हो गई है या आपने गलत रिपोर्ट कर दिया और नाइन में करेक्ट कर दिया है, तो आप इस जजमेंट का रेफरेंस लगा सकते हैं। तो समझ गए दोस्तों, ये है कमाल का content जो मैं आपके सामने लेकर आया। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।